अब बात करते हैं pu polish की। pu polish अगर आप कराते हैं, ये बहुत ड्यूरेबल होती है, इसकी कंपनी ही सात आठ साल की गारंटी देती है। और मैं तो यही सजेस्ट करता हूँ लोगों के कि आप pu polish कराइए, थोड़ी महंगी ज़रूर है, आप थोड़ा देर से कराइए, जल्दी मत कराइए। जब आपको लगे कि आपका बजट है या आप अब करा सकते हैं तब आप pu polish कराइए, लेकिन कराइए pu polish ही। Hello friends, welcome back to our channel Ghar painting. आज हम बात करेंगे कि पॉलिश कितने प्रकार की होती है, या यूँ कहें कि मेजर जो पॉलिश की टाइप है वो हम उस पर बात करेंगे, जैसे lacquer polish, PU polish, melamine polish. तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, एक्चुअली ये ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों को पॉलिश कितने तरह की होती है या जनरली जो चलती है मेजर मेजर पॉलिश, उनके बारे में आपको ज्ञान हो जाए, आपको पता लग जाए। तो उसके लिए उसके ये वीडियो देखने के बाद आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा कि आप अपने घर में कौन सी पॉलिश कराना चाहते हैं या आपको अपने घर में कौन सी पॉलिश कराना चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे Laker Polish की, जो आज भी अगर हम घरों में देखें तो मुझे ऐसा लगता है मेलामाइन या Laker Polish ज़्यादा नज़र आती है, pu polish कम नज़र आती है। तो अभी जो हम इस video में बात करेंगे वो तीन तरह की पॉलिश है, एक Laker Polish, एक melamine polish और एक है pu polish. pu polish में भी बहुत सारी वैरायटी है, लेमिनेशन है या पॉलीकोट है, जिसको आप कहते हैं कि पॉलिस्टर है, तो बहुत सारी है, इसमें अलग अलग इफेक्ट भी हैं, इस पर हम बात करेंगे। Laker Polish की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होती है, उसको आप ऐसी जगह नहीं कर सकते जहाँ पर सनलाइट आ रही हो या बारिश का पानी आता हो या मॉइस्चर ज़्यादा हो, उससे वो ख़राब हो जाएगी और ज़्यादा चल नहीं पाएगी, ड्यूरेबल नहीं होगी वो। अगर हाँ इंडोर में अगर आपका बजट नहीं है या आप कराना चाहते हैं, सस्ते में कराना चाहते हैं, कई बार ये होता है कि आपने कुछ रेंट पे घर देना है या आपने कुछ ऐसी थोड़ा टेम्परेरी सा एक लुक देना है, तो उसके लिए आप Laker Polish करा सकते हैं। Laker Polish को कराने का थोड़ा सा फ़ायदा ये होता है कि जैसे Laker Polish का आपने एक कोट लगाया तो उसके बाद आपको ऐसा नहीं है कि तीन चार या छः घंटे वेट करना है, थोड़ी देर बाद वो ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, आप उसका दूसरा कोट डाल दीजिए। इस तरह से आप एक के बाद एक कोट उसमें डाल सकते हैं। लेकिन मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा कि जहाँ पर सनलाइट पड़ती हो या बारिश का पानी गिरता हो तो वहाँ पर आप इसको करने से अवॉइड करें, वहाँ पर इसको ना करें। ये Laker Polish था। इसके प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो ये आपको पड़ेगी नब्बे से एक सौ तीस रुपये के बीच में, विद लेबर विद मटेरियल सब कुछ उसी इसी एक सौ नब्बे और एक सौ तीस के बीच में ही आ जाएगा। अब हम बात करते हैं मेलामाइन के लिए। मेलामाइन अलग अलग कंपनीज अलग अलग तरीके की बनाती हैं। जैसे अगर मैं आइका की बात करूँ तो उसकी क्वालिटी थोड़ी अलग है, फाइन है, बहुत ज़्यादा उसमें ग्लोसीनेस है। एशियन की बात करूँ तो उससे थोड़ा सा कम है और प्राइस में भी दोनों में फ़र्क है। अगर आप मेलामाइन के साथ जाना चाहते हैं तो मेलामाइन मॉइस्चर रेसिस्टेंस होती है। ऐसी जगह करने से इसको अवॉइड करें कि जहाँ पर सनलाइट आता हो या जैसे एक्सटीरियर बाहर का हिस्सा हो, वहाँ पर आप इसको मेलामाइन को ना करें। एक बैकड्रॉप इसमें यह भी है कि कुछ दिन बाद जैसे आप खिड़की और दरवाज़ों पे करते हैं या टेबल पे करते हैं या जिस किसी भी सरफेस पे करते हैं, जिसमें जॉइंट्स हैं। अगर वहाँ पर जॉइंट्स हैं तो कुछ दिनों बाद वो जॉइंट्स हल्के हल्के खुल जाएंगे, खुल जाएंगे इन द सेंस वहाँ से हल्का क्रैक आ जाएगा, क्योंकि इसमें इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती है मेलामाइन में। कुछ महीनों बाद वो आपको हो सकता है कुछ दिनों बाद वहाँ से आपको क्रैक्स दिखने लगे। अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो ये आपको पड़ेगी एक सौ पच्चीस रुपये से एक सौ पच्चीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये के बीच में ये आपको मिल जानी चाहिए, बल्कि मिल जाती है। और इसमें जो एशियन के मटेरियल के साथ मैं ये रेट बता रहा हूँ, ये मेलामाइन में आप मेलामाइन लगा सकते हैं।
अच्छा
अगर उससे हायर जाएंगे किसी भी किसी भी कंपनी के साथ, लेकिन मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन जिसके साथ भी आप जाएंगे तो अगर उससे हायर पर जाएंगे तो वो थोड़ी सी कॉस्ट उसमें बढ़ जाएगी एज ए मटेरियल के अकॉर्डिंग।
मैं किसी का
अब बात करते हैं pu polish की। pu polish अगर आप कराते हैं ये बहुत ड्यूरेबल होती है, इसकी कंपनी ही सात आठ साल की गारंटी देती है। आ, और मैं तो यही सजेस्ट करता हूँ लोगों के कि आप pu polish कराइए, थोड़ी महंगी ज़रूर है, आप थोड़ा देर से कराइए, जल्दी मत कराइए। जब आपको लगे कि आपका बजट है या आप अब करा सकते हैं तब आप pu polish कराइए, लेकिन कराइए pu polish ही। हालांकि जनरली में अब अगर हम देखें तो बहुत सारे घरों में मैक्सिमम अभी भी pu polish इतना नहीं देखने को मिलता है, हमें लैकर मिलता है या फिर हमें मेलामाइन मिलता है, क्योंकि अब pu polish धीरे धीरे इसका चलन बढ़ रहा है, लोग इसको कराने लगे हैं। हालांकि काफ़ी सालों से ये हमारी मार्केट में चल रहा है और ये होता है, लोग कराते हैं, लेकिन अभी उतना पॉपुलर नहीं है जितना कि मेलामाइन या lacquer polish लोगों के घरों में मिलता है। तो अभी pu polish अभी भी बहुत कम जगह पे, बहुत कम लोगों के घर में हुआ हुआ मिलता है आपको। तो pu polish वाटरप्रूफ होता है और एक्सटीरियर के लिए बहुत बढ़िया है, जहाँ पर सनलाइट आती है या बाहर का हिस्सा है, एक्सटीरियर pu polish अगर आप कर लेते हैं तो सनलाइट से या बारिश के पानी से उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो अच्छी ड्यूरेबल रहती है। हाँ, pu polish में जो जॉइंट्स होते हैं, लकड़ी विंडो या जिस जिस भी सरफेस पे आप कराते हैं उसमें जो जॉइंट्स होते हैं pu polish स्ट्रांग होता है, तो ये हार्ड होता है बहुत ज़्यादा। अगर आप pu polish करा लेते हैं तो उनका जो जॉइंट्स हैं वो जॉइंट्स खुलने का ख़तरा बहुत कम हो जाता है। लेकिन इसका बैकड्रॉप ये है, इसमें लेबर बहुत ज़्यादा लगती है और इसका मटेरियल बहुत कॉस्टली है। pu polish में जब भी आप कोई कोट डालेंगे तो आपको सैंडिंग करनी पड़ेगी प्रॉपर, उसके बाद फिर आप उसमें टाइम बहुत लगता है, मान लीजिए तीन से छः घंटे कई बार सूखना पड़ता है, सूखने के लिए छोड़ना पड़ता है। और मौसम अगर थोड़ा सा भी मॉइस्चर होता है मौसम में तो अगले दिन नेक्स्ट डे फिर उसको करना पड़ता है। तो मैं इसलिए ये बात आपको बता पा रहा हूँ क्योंकि मैं प्रैक्टिकली करता हूँ, तो मुझे आइडिया है कि उसको सूखने में कितना टाइम लगता है। और इसकी लेबर और विद मटेरियल अगर मैं आपको रेट बताऊँ पर स्क्वायर फीट, तो ये पड़ता है तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट किसी अच्छी कंपनी का। और इसका एक बेनिफिट ये भी होता है कि मान लीजिए आपको चार पाँच साल बाद लगता है लगता है कि थोड़ा सा स्क्रैचेज आ गए हैं या इसको थोड़ा सा बेटर करने की ज़रूरत है, अब थोड़ा डल हो गया है, अगर वाइट कलर है तो डल हो जाता है, तो अगर डल हो गया है तो आप ऐसा लगता है आपको, तो आप इसको सेंडिंग करके इस पर एक को डलवा दीजिए, ये बिल्कुल नया हो जाएगा जैसे पहले की तरह। पूरा बेस बना के या उतार के करने की इसको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, pu polish में ये होता है कि अगर पेंटर से कोई गलती हो गई है नीचे पीछे कहीं पर भी, या कोई स्पॉट बन गया है या कुछ भी डस्ट आ गया है तो उसको सैंडिंग करके निकालना होता है, फिर वो दोबारा से उसको करता है।
आप
और अगर पिन हॉल बन जाते हैं तो उसको पूरे को रिमूव करना पड़ता है पेंट रिमूवर से, उसके बाद उसको कर पाते हैं। pu polish दो तरह की होती है, एक pu polish होती है क्लियर, जिसको लेमिनेशन भी बोल सकते हैं, और दूसरा होता है पीयू पेंट जिसमें कलर पिगमेंट आता है। तो इंडोर में अगर आप कोई कलर कराते हैं, जैसे मैं कहता हूँ कि आप वाइट कलर कराते हैं, तो साल दो साल बाद वो हल्का सा बहुत मामूली सा पीला पड़ने लगेगा। तो उसके लिए आपको करना यह है कि आपको उसके ऊपर जब आप वाइट पेंट करा लें, पीयू वाइट पेंट करा लें, उसके बाद आपको आपको उसके ऊपर एक्रेलिक का एक कोट कराना है, ताकि जो वाइट कलर है वो वाइट ही रहे, उसका कलर चेंज ना हो। और मैं आपको ये भी बताऊं कि पीयू पेंट में बहुत सारे इफ़ेक्ट होते हैं। एक मार्बल इफ़ेक्ट होता है जिसका अगर वो आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने आई बटन में दिया है, आप वो चेक कर सकते हैं। मदर ऑफ पर्ल होता है और बहुत सारे होते हैं जो मैंने पीछे वीडियो भी मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियो हैं, इसी चैनल पे और बहुत सारी वीडियो हैं जिसमें मैंने इफ़ेक्ट करके आपको दिखाया है, तो आप वो भी देख सकते हैं। पॉलिश हमें इसलिए करानी होती है लकड़ी पर क्योंकि लकड़ी का जो कलर होता है, हालांकि वीनियर या लकड़ी जिस पे भी हमें करना है तो वो हालांकि वैसे तो खूबसूरत होती है, लेकिन उसको और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए हमें पॉलिश करनी होती है, जिसमें हम मैंने आपको आज तीन तरह की पॉलिश बताई है, एक Laker Polish, melamine polish और pu polish. जैसे इनके रेट में प्राइस में डिफरेंस है, वैसे ही इनकी क्वालिटी में भी डिफरेंस है। तो आपको जो आपके बजट में आती हो आप वो करा सकते हैं। और अगर आप अपने घर में हमसे पेंट और पॉलिश कराना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। हम हर तरह का की पॉलिश भी करते हैं और पेंट भी करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर से इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।
ये उसी मटेरियल को ऐसे बूंद बना के गिरा देंगे इस तरह से।
अच्छा, इस तरह से। अच्छा, ये बूंद गिरेगी ना ऐसे?
हाँ, ये बूंद गिरेगी। जो मटेरियल बनाए हैं हम लोग वही मटेरियल, दूसरा कुछ नहीं।
हाँ, वही मटेरियल ना, ठीक है।
हाँ,
तो उसके बाद देखिए आप लोग, ये मदर ऑफ पर्ल का इफेक्ट है, ये इस तरह से नजर आएगा। इसके बाद क्या होगा सर इसके ऊपर?
इसके बाद इसके ऊपर clear gloss, acrylic clear gloss आएगा।
एक्रेलिक क्लियर ग्लोस ना, वो किस लिए डलता है?
हाँ, एक्रेलिक इसलिए डलता है कि थोड़ा भी कलर चेंज नहीं होता है। अगर नॉर्मल पीयू डालेंगे हम तो कलर चेंज होगा, थोड़ा पील येलो टाइप में जाएगा वो।
अच्छा, हम्म, तो येलो हो जाएगा। अच्छा अच्छा, इस।
हाँ, इसलिए इसको ये क्या नाम है।